कादर खान जिनका जन्म 1937 में काबुल में हुआ था एक साधारन परिवार से निकल कर बॉलिवुड के सबसे प्रतिष्ठित लोगों में से एक बन गए अपनी अविश्वस्णिय बहुमुखी प्रतिभा के लिए जाने जाने वाले कादर खान ने अभिनेता, हास्य अभिनेता और लेखक के रूप में स्क्रीन पर अपना दबदबा बनाया खान ने अमताब बच्चन जैसे बॉलिवुड के महान लोगों के लिए अविस्मरणिय समवाद लिखे और तीन सौ से अधिक फिल्मों में अभिनाय किया जिसमें हास्य और खलनायक दोनों तरह की भूमिकाय निभाई उनके मजाकिया वन लाइनर्ज से लेकर भावनात्मक अभिनाय तक कादिर खान की विरासत भारतिय सिनेमा के दिल में बसी हुई है हमारे साथ जुडें और इस महान हस्ती के जीवन के बारे में जानें जिसने बॉलिवुड के सुनहरे युग को आकार दिया एक साधारण परिवार में जन में कादिर का प्रारंभिक जीवन संघर्ष से भरा था उनके परिवार ने एक बहतर भविश्य की तलाश में भारत के विशाल और व्यस्त शहर मुंबई की योर रुख किया यहां मुंबई की तंग गलियों और जीवन के संघर्षों के बीच छोटे कादर ने कठिनाईयाँ तो देखी लेकिन इन्ही संघर्षों में उन्हें प्रेरणा भी मिली कादर खान की बुद्धिमानी बच्पन से ही दिखाई देने लगी थी उनका दिमाग तेज था और ग्यान की भूक भी लेकिन मुंबई की जिंदगी आसान नहीं थी गरीबी से जूचते हुए कादर में महसूस किया कि हालात बदलने के लिए उन्हें कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी उन्होंने सिविल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा किया जो उस समय के हिसाब से एक व्यावारिक और जरूरी फैसला था लेकिन कादर का असली प्रेम इंजीनियरिंग में नहीं था उनकी आत्मा में साहित्य, ड्रामा और समबादों की गहरी चाहत छिपी हुई थी उर्दू और हिंदी पर उनकी जबरदस्त पकड़ थी और जल्द ही उनके अभिनाय ने लोगों का ध्यान खीचना शुरू कर दिया एक दिन जब वह कॉलेज के एक नाटक में अभिनाय कर रहे थे बॉलिवुड के दिगज अभिनेता दिलीप कुमार की नजर उन पर पड़ी दिलीप कुमार कादिर के अभिनाय और लेखन से इतने प्रभावित हुए कि उन्होंने उन्हें फिल्मों में लिखने का मौका दिया यही वहपल था जिसने कादिर खान की जिंदगी बदल दी और उन्हें बॉलिवुड के सफर पर आगे बढ़ाया कादिर खान की बॉलिवुड में शुरुवात धीमी रही लेकिन जल्द ही उन्हें अपनी प्रतिभा दिखाने का अवसर मिला उन्होंने 1973 में फिल्म दाग से अपने अभिनाय की शुरुवात की भले ही यह मुख्य भूमिका नहीं थी लेकिन कादिर का अभिनाय दर्शकों के दिलों पर अपनी चाप छोड़ गया इसके बाद एक के बाद एक फिल्मों में उन्हें भूमिकाएं मिलने लगी और जल्द ही वे बॉलिवुड के हर किरदार में ढलने वाले अभिनेता के रूप में मशहूर हो गए चाहे वे खलनायक हो, कॉमेडियन हो या गंभीर भूमिका निभाने वाला किरदार लेकिन जहां एक तरफ कादिर खान अभिनाय में नाम कमा रहे थे वहीं उनके लेखन की प्रतिभा ने उन्हें बॉलिवुड का दिगज समवाद लेखक बना दिया था सत्तर के दशक के मध्य में कादिर खान ने फिल्मों के लिए समवाद लिखने की शुरुआत की उनकी पहली फिल्म थी जवानी दीवानी 1972 इसके बाद उनकी मनमोहन देसाई और प्रकाश महरा के साथ चोड़ी जमी जो बॉलिवुड के इतिहास में एक सुनहरा अध्याय बन गई कादिर खान के समवाद न सिर्फ फिल्म का हिस्सा होते थे बलकि वे फिल्मों की आत्मा बन जाते थे उनकी लेखनी में गहरी समझ, चुटीला हास्य और भावनाओं का जादू था उन्होंने अमिताब बच्चन के साथ कई एतिहासिक फिल्मों में काम किया और उनकी समवाद लेखनी ने बच्चन की एंगरी यंग मैन की छवी को गढ़ने में अहम भूमिका निभाई फिल्में जैसे अमर अकबर एंथनी, 1970, मुकदर का सिकंदर, 1978 और कुली, 1973 में कादर खान के समवादों ने अमिताब को सुपरस्टार बनाने में बड़ा योगदान दिया कादर खान ने अपने करियर में 250 से अधिक फिल्मों के लिए समवाद लिखे उनकी लेखनी केवल शब्दों का जाल नहीं थी, वह भावनाओं की गहराई को शब्दों में पिरोते थे चाहे वह कॉमेडी हो या गंभीर फिल्म, कादर खान के समवाद लोगों के दिलों में उतर जाते थे जहां कादर खान के गंभीर फिल्मों के समवाद उन्हें एक दिगज बनाते थे वहीं उनकी कॉमेडी ने उन्हें आम जनता का प्यारा बना दिया 90 के दशक में कादर खान की कॉमेडी रोल्स ने बॉलिवुड के कॉमेडी को एक नई उचाई दी गोविंदा के साथ उनकी जोडी ने दर्शकों को हसी के ठाहकों से भर दिया कुली नमबर एक उन्नीस सो पंचानवे दूलहे राजा उन्नीस सो अठानवे और हसीना मान जाएगी उन्नीस सो निन्न्यानवे जैसी फिल्मों में कादर खान का हास्य प्रदर्शन अद्वितिय था उनकी अदाएं समवाद अदाएगी और मज़िदार अंदाज ने उन्हें एक आईकॉन बना दिया चाहे वह हंसाने वाला बाप हो या चालाक मकान मालिक कादर खान हर भूमिका में जान डाल देते थे कादर खान न केवल एक बेहतरीन अभिनेता और लेखक थे बलकि वह एक शिक्षक भी थे उन्होंने कई नवोधित कलाकारों और लेखकों का मार्ग दर्शन किया उन्हें सिखाया और उनके करियर को सही दिशा दी गोविन्दा जैसे कई कलाकारों ने खुलेयाम कादर खान को अपना गुरु माना वे एक विनम्र और बड़े दिल वाले इंसान थे जो अपने ग्यान को बाटने में कभी कंजूसी नहीं करते थे अपनी जीवन की अंतिम वर्शों में कादर खान ने प्रोग्रेसिव सुपर न्यूकलियर पालसी नामक एक दुरलब बीमारी का सामना किया यह बीमारी धीरे धीरे उनकी गती और आवाज को छीनने लगी जो यह समवाद लेखक के लिए बेहत दर्दनाक थी लेकिन उनके परिवार का समर्थन हमेशा उनके साथ रहा जो कनाड़ा में उनके साथ रह रहा था 31 दिसंबर 2018 को कादर खान ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया उनकी उम्र 81 साल थी और उनके जाने से एक युग का अंत हो गया लेकिन उनका योगदान अमर रहेगा 2019 में उन्हें मरणो प्रांथ पदम श्री से सम्मानित किया गया जो उनकी अमर धरोहर का प्रमान है कादर खान का जीवन केवल सफलता की कहानी नहीं है ये संगर्ष, प्रतिभा और अटल जुनून की कहानी है काबुल की गलियों से लेकर बॉलिवुड की उंचाईयों तक का सफर किसी प्रेरणा से कम नहीं है उन्होंने न केवल सिनेमा को सम्रिध किया बल्कि अपने समवादों और अभिने से करोडों दिलों को छूलिया आज भी उनकी फिल्मों और समवादों में वह जादू जीवित है कादिर खान को हमेशा याद किया जाएगा न केवल एक बहतरीन अभिनेता के रूप में बल्कि एक ऐसे इंसान के रूप में इसने बॉलिवुड को एक नया रूप दिया और हिंदी सिनेमा की धारा को बदल दिया आपको हमारे पटना स्टोरी चैनल की कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके बताएं और अगर आप चैनल पर नए हैं तो कृपया सब्सक्राइब करें और पहला वीडियो पाने के लिए बेल आइकन दबाएं